हेलो बच्चों, आज नाट्य सुमन में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नाटक अंधेर नगरी, जिसको लिखा है भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। और मैं काव्य रूप में लेके आई हूँ और तुकांत रूप में लेके आई हूँ। तो चलिए इस नाटक का मज़ा लिया जाए।
शहर के बाहर सड़क पर महंत जी और दो चेले गुनगुनाते हुए।
दार
दार रा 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 र रा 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 र रा। ज़िंदगी में मुस्कुराना चाहिए। नगर जो सुंदर दिखाई दे पड़े, मांग कर कुछ लेके आना चाहिए।
नगर तो सुंदर बना है मानिए, भिक्षा भी सुंदर मिले तो जान।
बेटा नारायण, तू पूरब चला जा और गोवर्धन, तू पश्चिम चला जा।
बाज़ार का दृश्य।
क्यों रे कुजड़ा, क्या भाव है कोहड़ा?
कद्दू हो या बेर, सब है टके सेर।
बड़े मज़े हैं बड़े मज़े, टके सेर हैं सभी चीज़ें।
हलवाई के पास जाकर।
क्यों भाई हलवाई, क्या भाव है मिठाई?
चाहे जो भी मिठाई टके सेर ले लो भाई।
अंधे को लगी बटेर, सब कुछ है टके सेर। सब कुछ है टके सेर, बड़ी है खुशखबरी, अब तो बता दो कौन सी है नगरी?
जहाँ मिलता है सब कुछ टके सेर, नगरी है या अंधेर।
वाह वाह, है कौन इस राज्य का राजा?
अनबुझ राजा।
वाह भाई वाह, अंधेर नगरी अनबुझ राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। भिक्षा मांग कर लाया हूँ सात पैसे दान के, साढ़े तीन सेर मिठाई दे दो ताजा छान के।
महंत जी और नारायण दास एक ओर से आते हैं और दूसरी ओर से गोवर्धन दास आता है।
बच्चा गोवर्धन, क्या मिला है कुछ धन? गठरी तो बड़ी भारी है, इसमें क्या तरकारी है?
नहीं नहीं, गठरी में मिठाई है, बड़े जतन से लाई है। सात पैसे भीख मिले थे, तीन सेर मिठाई है।
बता रहा था नारायण, मुझे नहीं विश्वास, मगर सभी चीजें हैं टके सेर, सोना हो या बेर। कौन सी नगरी कौन सा राजा, जहाँ टके सेर भाजी और टके सेर खाजा।
अंधेर नगरी अनबुझ राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा।
तो बच्चा, ऐसी नगरी में हमें न रहना ज्यादा, जहाँ टके सेर भाजी और टके सेर खाजा।
गुरुजी, मैं तो इस नगरी को छोड़कर नहीं जाऊंगा, थोड़ा सा मांगूंगा और पेट भर खाऊंगा।
देख मेरी बात मान, नहीं तो पछताएगा। मैं तो जाता हूँ, पर इतना कहकर कि कभी न कभी संकट में पड़ जाएगा।
कहते हुए महंत चले जाते हैं। राजा, मंत्री और नौकर लोग यथास्थान बैठे हैं। पर्दे के पीछे दुहाई है का शब्द होता है।
दुहाई हो महाराज, दुहाई हो।
कौन चिल्लाता है, उसे बुलाओ।
दो नौकर फरियादी को लेकर आते हैं।
दुहाई हो महाराज, दुहाई हो।
क्या हुआ, जल्दी बताओ, अपने मन की व्यथा सुनाओ।
कल्लू बनिए की दीवार गिरी, मेरी बकरी दब मरी।
कल्लू बनिए को लाओ जल्दी।
दो सिपाही कल्लू बनिया को पकड़कर ले आते हैं।
क्यों रे बनिए, बात यहाँ तक कैसे बढ़ी, बकरी इसकी कैसे मरी?
महाराज, मेरा कुछ दोष नहीं, कारीगर ने ऐसी दीवार बनाई जो बकरी के ऊपर बहराई।
अच्छा, कल्लू को छोड़ दो, कारीगर को पकड़ लाओ।
ही कारीगर को पकड़ लाते हैं।
क्यों रे कारीगर, इसकी बकरी कैसे मर गई?
वाले ने चूना बनाया ऐसा खराब कि दीवार गिर पड़ी महाराज।
अच्छा, उस चूने वाले को बुलाओ।
कारीगर निकाला जाता है, चूने वाला पकड़कर लाया जाता है।
क्यों रे चूने वाले, क्या खराबी की गई कि इसकी बकरी मर गई?
ने चूने में पानी ज़्यादा डाल दिया, इसी से चूना कमज़ोर हो गया।
तो भिश्ती को पकड़ो।
दो सैनिक भिश्ती को पकड़कर ले आते हैं।
क्यों रे भिश्ती, इतना पानी क्यों डाल दिया कि दीवार गिर पड़ी और बकरी दब गई?